ताज का दीदार करने का क्रेज विदेशी पर्यटकों में देखा जा सकता है। हर एंगल से ताज को निहारने का मौका कोई नहीं खोना चाहता है। ऐसा ही जोश फ्रांस, मॉस्को, स्लोवाकिया से आए विदेशी पर्यटकों में देखने को मिला, जो ताजमहल के पीछे यमुना किनारे दशहरा घाट से ताज को निहारने से अपने आप को नहीं रोक सके।
ताजमहल को यमुना किनारे से निहारने के लिए हर कोई बेताब रहता है, फिर चाहे देशी पर्यटक हो या फिर विदेशी। यमुना किनारे से ताज और भी खूबसूरत लगने लगता है। फ्रांस, मॉस्को, स्लोवाकिया से आए विदेशी पर्यटक अपने आप को नहीं रोक सके। इस खूबसूरत इमारत को देख तीनों विदेशी पर्यटक ताज की खूबसूरती में खो गए। उन्होंने ताज को देखना एक सुंदर एहसास बताया।
I feel moved and full of light and joy. It's a very um, powerful experience. Yeah. Definitely, definitely. I will come again a hundred times. <laughs> I, it's very calming and I just, I'm enjoying it a lot. It makes me feel happy.
Yamuna किनारे से ताज को निहारने का अपना ही मजा है। यहाँ दशहरा घाट पर प्रतिदिन ताज को देखने के लिए सैकड़ों की तादाद में देशी व विदेशी पर्यटक आते हैं। फ्रांस से आई विदेशी पर्यटक महिला ने ताजमहल की खूबसूरती की जमकर तारीफ की और आगे भविष्य में भारत आकर ताजमहल देखने की इच्छा जाहिर की।
Ah, I cried. It's so uh, it's so beautiful. It's uh, impressive. Just being in Agra, it's such a calm uh, feeling. It's really, really nice. Ah, of course. <laughs> If I have the chance, yeah.
Great, great. It's such a great experience. Uh, it's so calm here, a different vibe comparing to Delhi. Uh, so much animals around. Uh, I really enjoy it. Of course, I hope so.
Taj Mahal की खूबसूरती की बात की जाए तो उसे देखते ही हर कोई उसमें खो जाता है। मोहब्बत की निशानी ताजमहल को निहारने के लिए दुनिया के कोने-कोने से पर्यटक आते हैं और इसकी संगमरमरी की चमक में खो जाते हैं। सी न्यूज़ के लिए गोपाल शर्मा की रिपोर्ट।